Assalamu alaikum everyone, welcome to VocabGram where you learn English with easy lessons. In this lesson we are going to learn daily use English sentences और इसमें हम तीन जो है वो Advance English Structures जो है वो पढ़ेंगे जो कि हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में जो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सो लेट्स बिगिन। जो हमारा पहला Advance English Structure है उसमें जो इस तरह के सेंटेंसेस हम बोलते हैं जिसमें हम कहते हैं कि वो गुस्से से भरा हुआ था, या मेरी ज़िंदगी मुश्किलों से भरी हुई है, या ये नफ़रत से भरा बयान है, ठीक है। अब ये देखिए इसमें आप जो कॉमन देख रहे हैं भरा हुआ या भरी हुई, इसके लिए हम जो है वो इंग्लिश में जो यूज़ करते हैं वो है फ्रॉट विद। लेकिन आपके जहन में आ रहा होगा कि फुल ऑफ भी तो हम यूज़ कर सकते हैं। हाँ जी, फुल ऑफ भी यूज़ होता है। अब दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसको समझ लीजिए आप। हर सेंटेंस में हम फुल ऑफ नहीं लगा सकते, ठीक है, वो यूज़ नहीं कर सकते। फ्रॉट विद हम ऐसे सेंटेंसेस में इस्तेमाल करेंगे जहाँ पर हमने किसी नेगेटिव चीज़ के बारे में बात करनी है, जैसे कि ख़तरे की बात करनी कि ये चीज़ ख़तरे से भरी हुई है, या ये चीज़ मुश्किलों से भरी हुई है, ठीक है, या वो गुस्से से भरा हुआ था, या ये आ, मैं नाउमीदी से भरा हुआ था, ठीक है। इस तरह के जब सेंटेंसेस जिसमें कि हम किसी ना किसी नेगेटिव चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं वहाँ पर हम फ्रॉट विद यूज़ करते हैं, ठीक है। बाकी हर जगह के लिए हम फुल ऑफ यूज़ कर लेते हैं। जैसे हमने ये कहना हो कि ये गिलास पानी से भरा हुआ है तो आप कहेंगे this glass is full of water, ठीक है। यहाँ पर फुल ऑफ ठीक है यूज़ हो गया, ठीक है। यहाँ पर हम फ्रॉट विद नहीं यूज़ करेंगे कि this glass is fraught with water, नहीं, यहाँ पर नहीं यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम फुल ऑफ ही यूज़ करेंगे। फ्रॉट विद आप जहन में रख लीजिए कि ऐसी जगह पर यूज़ करेंगे जहाँ पर हम किसी नेगेटिव चीज़ के बारे में बात करें। अभी हम एग्जाम्पल सेंटेंसेस में पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। जैसे कि आ, जैसे ये सेंटेंस है पहला कि वो गुस्से से भरा हुआ था, ठीक है। इसको हम बोलेंगे he was fraught with anger, he was fraught with anger. अब यहाँ पर हम ये यूज़ नहीं करेंगे कि he was full of anger, नहीं, यहाँ पर हम यूज करेंगे fraught with anger. Full of हम बाकी नॉर्मल चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। बिल्कुल भी करेक्ट सेंटेंस नहीं होगा अगर हम ये बोलेंगे कि he was full of anger, नहीं, वो सूट ही नहीं करता है। इसके लिए मुनासिब वर्ड है फ्रॉट विद, ठीक है, कि he was fraught with anger, कि वो गुस्से से उस वक्त भरा हुआ था, ठीक है। अभी जैसे नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है कि मेरी ज़िंदगी मुश्किलों से भरी हुई है, इसको आप कहेंगे, uh, इसको इंग्लिश में हम इस तरह से बोलेंगे my life is fraught with the difficulties, ठीक है, my life is fraught with difficulties, ठीक है, कि मेरी ज़िंदगी जो है वो मुश्किलों से भरी हुई है, या आ, मैं टेंशन से भरा हुआ हूँ, I am fraught with tension, ठीक है। जब होता है ना कोई इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा टेंस होता है तो वो कहना चाह रहा हो ना कि मैं इस वक्त जो ना टेंशन से भरा हुआ हूँ, तो आप उस वक्त कहेंगे कि I am fraught with tension, ठीक है, या मैं स्ट्रेस से भरा हुआ हूँ, I am fraught with stress, ठीक है, कि इस वक्त मतलब फुल उस चीज़ से। मैंने आपको बोला ना कि फ्रॉट विद हम हमेशा यूज़ करेंगे जहाँ पर हमने किसी नेगेटिव चीज़ के बारे में बात करनी है। मैं फुल ऑफ टेंशन या फुल ऑफ वो एंगर या फुल ऑफ स्ट्रेस नहीं यूज़ कर सकते हम, इसके लिए प्रॉपर वर्ड है फ्रॉट विद, ठीक है। इसी तरह से जैसे नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, ये नफ़रत से भरा बयान है, ठीक है। किसी ने कोई स्टेटमेंट दी, किसी पॉलिटिशियन ने दी, किसी एक्टर ने दी, किसी सेलिब्रिटी ने दी, वो जो उसकी स्टेटमेंट थी आपने जब देखा तो आपको लगा कि जिसके बारे में उसने वो स्टेटमेंट दी है ना, नफ़रत झलक रही है कि भरी हुई है नफ़रत उसके अंदर, ठीक है। तो वहाँ पर आप कहेंगे this statement is fraught with hate, ठीक है, कि ये जो स्टेटमेंट उसने दी है, ये जो बयान उसने दिया है, ये हेट से भरा हुआ है, ठीक है। या आपने ये किसी को किसी को ये कहना है, जैसे नॉर्मल ज़िंदगी में होता है, किसी ने किसी के बारे में कोई बात कही, कोई कमेंट दिया और वो कमेंट जो है ना वो नफ़रत या जेलसी से भरा हुआ हो, आपको लगे कि उस क्योंकि ये बात वो दूसरे इंसान के लिए जो कर रहा है ना, या तो उसके अंदर बहुत नफ़रत है या बहुत ज़्यादा जेलसी है, तो आप उसको उस वहाँ पर आप कह सकते हैं कि your comment is fraught with hate कह सकते हैं या जेलसी कह सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि तुम तो ना अ, हसद से भरे हुए इंसान हो, तो वहाँ पर भी आप कह सकते हैं कि you are fraught with jealousy, ठीक है, कि तुम जेलसी से भरे हुए हो, ठीक है। तो किसी भी नेगेटिव चीज़ के बारे में कहना है किसी इंसान को, किसी भी सिचुएशन के बारे में, तो वहाँ पर आप फ्रॉट विद कह सकते हैं, ठीक है। जैसे इसी तरह से आपने कहना हो ना कि आ, ये रास्ता जो है वो ख़तरे से भरा हुआ है, तो वहाँ पर आप बोल सकते हैं this route is fraught with danger, ठीक है। कोई कोई रास्ता होता है ना, समटाइम्स आपने ट्रैवल करना है और आपको लगे कि ये रास्ता जो है ना ये बड़ा ख़तरनाक है, ये तो ख़तरे से भरा हुआ है, तो आप वहाँ पर ये जुमला बोल सकते हैं कि this route is fraught with danger, हमें इस इस रास्ते से सफ़र नहीं करना चाहिए, ठीक है। जैसे हमारा नेक्स्ट है कि ये प्लान ख़तरों से भरा हुआ है, कोई प्लान आपने बनाया है, आपको लग रहा है कि इस प्लान में बहुत रिस्क है, इस प्लान में बहुत ख़तरा है, तो वहाँ पर आप कहेंगे this plan is fraught with risk और डेंजर, ठीक है, डेंजर्स, कि ये प्लान जो है ना इसमें बहुत ख़तरा है, इसमें बहुत रिस्क है, तो वहाँ पर आप फ्रॉट विद यूज़ करेंगे। फुल ऑफ भी कह सकते हैं इन अ सेंस कि this plan is full of dangers and full of risk, कहीं पर यूज़ मतलब फुल ऑफ सूट भी कर जाता है, जैसे गुस्से वाले या टेंशन वाले के लिए फुल ऑफ यूज़ नहीं कर सूट नहीं करता है, यहाँ कर सकता है, लेकिन अप्रोप्रिएट है कि आप फ्रॉट विद यूज़ करें, फुल ऑफ आप बाकी चीज़ों के लिए यूज़ करें, ठीक है। चलें जी, हमारा जो नेक्स्ट हमारा एडवांस स्ट्रक्चर है वो है कि उसकी आंखों में आंसू आने ही वाले थे, या अगर आपने कहना है कि आ, मैं तबाही के किनारे पर खड़ा था, या अगर आपने कहना है कि मैं नाउमीदी के किनारे पे खड़ा था। अब आपने जो है ना यहाँ पर जो जो इन सेंटेंसेस में जो कॉमन चीज़ देखी वो है किनारे पर या होने ही वाला था। आप इसके लिए जो हम इंग्लिश में यूज़ करते हैं वो है on the verge of, on the verge of. देखिए इसको याद रखिए इस तरह से कि जब हम उर्दू में सिचुएशन कुछ सेंटेंसेस बोलते हैं ना, तो समटाइम्स हम इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं जिसमें हम कहते हैं कि ये चीज़ अपने बस इस किनारे पर ही थी, या हमने ये कहना होता है कि ये बस होने ही वाली थी। ऑन द वर्ज ऑफ आप हमेशा ऐसे सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं जहाँ पर आपने ये कहना हो कि बस ये चीज़ होने ही वाली थी, मतलब वो बिल्कुल एज पर थी, वो काम जो ना वो एज पर था, बिल्कुल किनारे पर था, बिल्कुल होने ही वाला था, और फिर किसी सिचुएशन की वजह से, किसी भी वजह से वो बच गया, ठीक है, किसी भी सिनेरियो से, किसी भी वजह से, किसी भी फैक्टर की वजह से वो बच गया। तो जब हमने कहना है कि ये चीज़ बस होने ही वाली थी या ये चीज़ बस अपने एज पर थी या अपने किनारे पर थी, बस ये होने ही वाली थी, तो वहाँ पर हम ये चीज़ जो ना ऑन द वर्ज ऑफ ये यूज़ करते हैं। अब इसके एग्जाम्पल सेंटेंसेस देखते हैं कि वो कैसे बनते हैं। जैसे कि ये पहला है, उसकी आंखों में आंसू आने ही वाले थे। अब यहाँ पर देखो, हम उर्दू में जब इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं तो कहीं पर हम किनारे पर यूज़ कर लेते हैं, अ, मतलब के, अ, वर्ड, लेकिन कुछ सेंटेंसेस में किनारे पर इस जो ना वो, अ, मुनासिब नहीं लगता, तो वहाँ पर हम होने ही वाला या आने ही वाला यूज़ करते हैं। जैसे कि उसकी आंखों में आंसू आने ही वाले थे। अब यहाँ पर नहीं कहेंगे कि उसकी आंखों में आंसू बस किनारे पर ही थे। हम उर्दू या हिंदी में जब बोलते हैं तो ऐसे नहीं बोलते हैं, ठीक है। हम ये कहते हैं कि बस आंखों में आंसू आने ही वाले थे, मतलब कि बिल्कुल वो एज पर थे, बस आंसू निकलने ही वाले थे, ठीक है। तो उस वक्त आप ये बोलेंगे her eyes were on the verge of tears, her eyes were on the verge of tears, के बस उसकी आंखों में आंसू आने वाले थे, जस्ट एज पर थे, जस्ट किनारे पर थे, बस ये होने वाला था, पर, पर कुछ हुआ और उसने अपने आंसू पी लिए, ठीक है। तो बस आने ही वाले थे बट उसने कंट्रोल कर लिया, ठीक है, वो हुआ नहीं वो काम। तो वहां पर हम on the verge of use करते हैं। जैसे कि नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है कि मैं क-, तबाही के किनारे पर खड़ा था, ठीक है, बिल्कुल आप अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कोई किसी की ज़िंदगी में ऐसा कुछ हो, लेकिन समटाइम्स अगर किसी इंसान के लाइफ में ऐसा हो कि बस वो ऐसी सिचुएशन पे खड़ा था जहाँ पर सब कुछ बस तबाह होने वाला था, सब कुछ बस होने ख़राब होने वाला था, लेकिन खुदा ने उसको किसी भी वजह से बचा लिया। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो इसको आप ऐसे कहेंगे I was on the verge of destruction, I was on the verge of destruction. जैसे कि आप ये कहना चाह रहे हो, कोई इंसान ये कहना चाह रहा हो कि मैं तो बस जॉब से फायर होने ही वाला था, मतलब बिल्कुल एज पे था, किनारे पर था कि मुझे जॉब से निकाल दिया जाए। तो उस वक्त आप कह सकते हैं कि I was on the verge of being fired from the job, ठीक है, कि मैं बस होने ही वाला था, किनारे पे ही खड़ा था, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से, अ, जो है वो बचत हो गई और मैं, मुझे, मुझे जॉब से फायर नहीं किया गया, ठीक है। तो I was on the verge of being fired from my job, ठीक है। अच्छा, जैसे कि नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, मैं नाउमीदी के किनारे पर था। होता है ना समटाइम्स इंसान, खुदा ना करे, खुदा ना करे किसी की ज़िंदगी में ऐसे हालात चल रहे हैं, और अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। लेकिन ये क्या होता है ना समटाइम्स कि मुश्किलें अगर इतनी ज़्यादा लाइफ के अंदर आए तो आपको होता है कि आपको बस लगता है कि बस आप नाउमीदी के जस्ट किनारे पर खड़े थे और फिर आपको कोई उम्मीद की किरण नज़र आई, ठीक है। तो वहाँ पर आप इंग्लिश में ये बोल सकते हैं कि I was on the verge of hopelessness, कि मैं बिल्कुल नाउमीदी के किनारे पर खड़ा था, and then I saw a ray of hope, ठीक है, कि फिर मुझे जो है ना वो एक, अ, उम्मीद की एक किरण जो है वो नजर आई। रे ऑफ होप कहेंगे आप उम्मीद की किरण को, ठीक है।
अच्छा जी, जैसे कि उनमें तलाक होने ही वाली है, दो कपल हैं, अब ये भी मतलब मतलब कि उनके डिफरेंसेस इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि वो जस्ट किनारे पर खड़े हैं कि अब इनकी डिवोर्स होने वाली है, ठीक है, वो दोनों इस सेपरेट होने का जो फैसला है वो बस लेने ही वाले हैं। तो इसको आप इंग्लिश में कहेंगे they are on the verge of divorce. They they are on the verge of divorce, मतलब कि उनके डिफरेंसेस इस हद तक बढ़ चुके हैं कि बस वो किनारे पर खड़े हैं कि जहाँ पर उन दोनों में जो है वो डिवोर्स होने वाली है, ठीक है। अच्छा जी, अब ये आप आई होप कि आपको ऑन द वर्ज ऑफ का जो इस्तेमाल है वो समझ में आ गया कि जहाँ पर आपने ये कहना है कि बस एक चीज़ होने ही वाली है, ठीक है, बिल्कुल अपने एज पे है। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारा जो English Structure है बहुत आसान है, ये बड़ा मज़े का है, इंटरेस्टिंग है, ये हम बहुत डेली कन्वर्सेशन में इस तरह के जुमले बोलते हैं कि मैं चुटकी बजाते ही सब ठीक कर दूंगा, ठीक है, या आ, मैं चुटकी बजाते सब गंद साफ कर दूंगा। कोई कमरा आपने बहुत गंदा किया है, वहीं ऑफिस बहुत गंदा किया है और अम्मी आई और अम्मी ने बहुत डांटा है कि अभी ये इतना गलत, आप कहेंगे कोई बात नहीं अम्मी, मैं बस चुटकी बजाते ही सब गंद जो है ना वो साफ कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ आपने कहना कि वो चुटकी बजाते ही यहाँ होगा, ठीक है। इसके लिए हम जो इंग्लिश में यूज़ करते हैं वो है इन अ जिफी, इन अ जिफी, ठीक है। जैसे कि इसका सेंटेंस है मैं चुटकी बजाते ही सब ठीक कर दूंगा, आप कहेंगे I will fix everything in a jiffy. Fix का मतलब होता है ठीक कर देना किसी चीज़ को, ठीक है। तो कुछ चीज़ ख़राब हो गई या कुछ भी गड़बड़ हो गई तो आपने कहा ना मैं तो बस चुटकी बजाते ही ये सब ठीक कर दूंगा, तो आप कहेंगे I fix everything in a jiffy, ठीक है। इसी तरह से जैसे हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है मैं चुटकी बजाते ही सब गंद साफ कर दूंगा, जिसको आप कहेंगे इंग्लिश में I will clean all the mess in a jiffy. I will clean all the mess, जितना भी ये सारा मेस हुआ हुआ है, हर चीज़ जो ग-, मतलब ग-, गड़बड़ पड़ी हुई है, इधर उधर बिखरी पड़ी हुई है, ठीक है, ये मैं सिर्फ चुटकी बजाते ही सब ठीक कर दूंगा, ठीक है। इसी तरह से जैसे आपने ये सेंटेंस बोलना हो कि, आ, वो चुटकी बजाते ही यहाँ होगा, ठीक है, तो इसको आप इंग्लिश में कहेंगे he will be here in a jiffy, he will be here in a jiffy, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये सारे सेंटेंसेस जो है वो अच्छे लगे हैं, ये स्ट्रक्चर्स अच्छे लगे हैं। कौन से वाला जो था वो आपके लिए नया था, आपने फर्स्ट टाइम सीखा है, do let me know in comment section below. Please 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 मेरे लेसन्स को जो है वो शेयर कीजिए। आ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। And I see you next lesson. अल्लाह हाफिज़।